दोस्तों, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के इस अगले अंक में हम आपके साथ लेकर आए हैं पिछड़ेपन या मंदता निवारण के उपाय। देखें, शैक्षिक पिछड़ेपन या शैक्षिक मंदता के लिए कोई एक कारण नहीं है, वरन विभिन्न कारण सम्मिलित रूप से उत्तरदायी होते हैं पिछड़ेपन के। उनको निवारण करने के बहुत से उपाय हैं। नंबर एक, बालकों के शारीरिक दोषों और रोगों का उपचार कराना, इलाज कराना। बालकों की शारीरिक निर्बलता दूर करने के लिए संतुलित भोजन, शारीरिक व्यायाम की व्यवस्था कराना। निर्धन परिवार के बालकों के लिए निःशुल्क शिक्षा और छात्रवृत्तियों की योजना देना। अनिवार्य शिक्षा प्राप्त करने के उच्चतम आयु तक बालकों द्वारा धनोपार्जन के लिए कार्य करने पर वैधानिक प्रतिबंध लगाना, बालकों के परिवारों के वातावरण में सुधार करना, बालकों के अभिभावकों को साक्षर बनाने के लिए अविराम क्रियाशीलता लाना, बालकों के माता-पिता में अच्छी आदतों का निर्माण करने के लिए प्रचार, फिल्म प्रदर्शन आदि, बालकों के प्रति माता-पिता का संतुलित दृष्टिकोण, बालकों के विद्यालयों में नियमित उपस्थिति का निरीक्षण करने के लिए निरीक्षकों की नियुक्ति कराना, बालकों के लिए विशिष्ट विद्यालयों और विशिष्ट कक्षाओं की स्थापना कराना, बालकों की योग्यताओं के अनुकूल पाठ्यक्रम का निर्माण कराना और बालकों के लिए शैक्षिक निर्देशन का प्रबंध कराना। अगला जो है दोस्तों, हम देखें पिछड़े बालक की शिक्षा के बारे में पढ़ेंगे, उनकी किस प्रकार से शिक्षा दी जाए। <clears throat> मनोवैज्ञानिक स्टोन्स के शब्दों में कहा जाता है कि आजकल पिछड़ेपन के क्षेत्र में किया जाने वाला अधिकांश अनुसंधान यह सिद्ध करता है कि उचित ध्यान दिए जाने पर पिछड़े बालक शिक्षा में प्रगति कर सकते हैं और अपने आप को शिक्षित और अपने आप को बेरोजगारी से दूर निकाल सकते हैं। पिछड़े बालकों की शिक्षा के प्रति उचित ध्यान देने का अभिप्राय है कि उनकी शिक्षा का उपयुक्त संगठन हो। हम इस संगठन के आधारभूत तत्वों को निम्न प्रकार से स्पष्ट कर सकते हैं। नंबर एक है विशिष्ट विद्यालयों की स्थापना कराना, एस्टेब्लिशमेंट ऑफ स्पेशल स्कूल्स। पिछड़े बालकों के लिए विशिष्ट विद्यालयों की स्थापना की जानी चाहिए। उनकी आवश्यकता के अनुसार प्रोफेसर बल प्रोफेसर कहते हैं उदय शंकर जी कि यदि पिछड़े बालकों को सामान्य बालकों के साथ शिक्षा दी जाती है तो वे पिछड़ जाएंगे और फलस्वरूप वे अपने स्वयं के स्तर के बालकों से और अधिक पिछड़े होते चले जाएंगे और विशिष्ट विद्यालय में उनकी अपनी शिक्षा कमियों का कम ज्ञान होगा और वे अपने समान बालकों के समूह में अधिक सुरक्षा अनुभव करेंगे और इन विद्यालयों में उनके लिए प्रतिद्वंदिता कम होगी और प्रोत्साहन अधिक मिलेगा, ऐसा कहते हैं। यदि वे ये विशिष्ट विद्यालय आवास रेसिडेंशियल विद्यालय हों तो पिछड़े बालकों को और अधिक लाभ होता है। ऐसे विद्यालयों में उनके पिछड़ेपन के कारणों का सरलता से अध्ययन करके उपचार किया जा सकता है। इंग्लैंड में इस प्रकार के विद्यालय हैं और उनमें सौ से अधिक छात्र नहीं रखे जाते हैं। ये सबसे अच्छी बात है इंग्लैंड में। और नंबर दूसरा कारण है विशिष्ट कक्षाओं की स्थापना, एस्टेब्लिशमेंट ऑफ स्पेशल क्लासेस। ये देखें दोस्तों, तो यदि किसी कारण से पिछड़े बालकों के यदि किसी कारण से पिछड़े बालकों के लिए विशिष्ट विद्यालयों की स्थापना संभव नहीं है तो उनके लिए प्रत्येक विद्यालय में विशिष्ट कक्षाएँ स्थापित की जानी चाहिए। इन कक्षाओं के संबंध में स्टोन्स की तीन सुझाव दिए जाते हैं। मनोवैज्ञानिक स्टोन्स कहते हैं कि इन कक्षाओं में से 20 से अधिक छात्र नहीं होने चाहिए। ये कक्षाएँ भिन्न भिन्न विषयों की होनी चाहिए। इनमें उन विषयों में पिछड़े हुए पिछड़े हुए विद्यालय के सब छात्रों को शिक्षा दी जानी चाहिए। जिन विद्यालयों में इस प्रकार की कक्षाओं के लिए पर्याप्त स्थान नहीं है, उनमें एक या दो कक्षाओं को चलाने की व्यवस्था अवश्य होनी चाहिए। इस कक्षा या इन दोनों कक्षाओं में विद्यालय के सब पिछड़े हुए छात्रों को व्यक्तिगत रूप से शिक्षा दी जानी चाहिए। अगला जो है दोस्तों, हम देखें विशिष्ट बालकों की शिक्षा, वो पिछड़े बालकों की शिक्षा में तो विशिष्ट विद्यालयों का संगठन कैसा हो? ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्पेशल स्कूल कुप्पुस्वामी मनोवैज्ञानिक कहते हैं कि पिछड़े हुए बालकों के विशिष्ट विद्यालयों का संगठन इस प्रकार किया जाना चाहिए जिससे कि उनमें विभिन्न प्रकार की अधिकतम छात्र क्रियाएं बालकों को पर्याप्त पर नियंत्रित स्वतंत्रता, स्वतंत्र अनुशासन और प्रत्येक बालक की प्रगति का पूर्ण अभिलेख विकसित हो सके। अगला देखें दोस्तों, अच्छे शिक्षकों की नियुक्ति, अपॉइंटमेंट ऑफ गुड टीचर्स। पिछड़े हुए बालकों को शिक्षा देने के लिए अच्छे शिक्षकों की नियुक्ति की जानी चाहिए। अच्छे शिक्षक का वर्णन करते हुए वर्ट ने लिखा है, मनोवैज्ञानिक वर्ट कहते हैं कि पिछड़े बालकों का अच्छा शिक्षक साहित्यिक रुचियों वाला मनुष्य होने के बजाय व्यवहारिक मनुष्य होना चाहिए और उनकी रुचियां पुस्तकी होने के बजाय मूर्त मूर्त आने की काम करके दिखाए, कौशल होना चाहिए उसमें, उनमें शारीरिक कार्य करने की योग्यता हो, ऐसे शिक्षक होने चाहिए। अगला जो है पांचवा कारण है दोस्तों, छोटे समूहों में शिक्षा दी जानी चाहिए। एजुकेशन इन स्मॉल ग्रुप्स। पिछड़े हुए बालक वास्तविक प्रगति तभी कर सकते हैं जब शिक्षकों द्वारा उनके प्रति व्यक्तिगत रूप से ध्यान दिया जाए। यह तभी संभव है जब उनको छोटे समूहों में शिक्षा दी जाए। इस संबंध में मनोवैज्ञानिक स्टोन्स के तीन सुझाव हैं। क्या सुझाव है दोस्तों? एक कक्षा में बीस से अधिक छात्र नहीं होने चाहिए, नंबर फर्स्ट, ये बहुत अच्छी बात। यदि छात्रों में किसी प्रकार के शारीरिक दोष हैं तो उनकी संख्या बीस से कम कर दी जाए। एक कक्षा के छात्रों को केवल एक अध्यापक द्वारा शिक्षा दी जानी चाहिए, ये भी बहुत अच्छी बात कही जाती है। अगला हम ये देखें, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र में छठवें जो शिक्षा दे, देने के प्रकार है, तो विशेष पाठ्यक्रम का निर्माण, स्पेशल करिकुलम। पिछड़े बालकों के लिए विशेष प्रकार के पाठ्यक्रम का निर्माण किया जाना चाहिए। पाठ्यक्रम अधिक से अधिक लचीला, सामान्य बालकों के पाठ्यक्रम से कम बोझिल एवं कम विस्तृत होना चाहिए। इसके अतिरिक्त वह बालकों के लिए उपयोगी हो, उनके जीवन से संबंधित और उनकी आवश्यकताओं को पूर्ण करने वाला होना चाहिए। उसके उद्देश्य के बारे में हम देखें तो कुप्पुस्वामी मनोवैज्ञानिक लिखते हैं, पाठ्यक्रम ऐसा होना चाहिए जो पिछड़े बालकों को विद्वान बनाने के बजाय जीवन के लिए तैयार करे।
तथा उनको बुद्धिमान नागरिक और कुशल कार्यकर्ता बनाए, ऐसा होना चाहिए। अगला देखें दोस्तों, सातवें नंबर में अध्ययन के विषय, स्टडी सब्जेक्ट्स क्या होने चाहिए। पिछड़े बालकों में अमूर्त चिंतन की योग्यता नहीं होती है, अतः उनके अध्ययन के विषय ना तो अमूर्त होने चाहिए और ना उनमें सिद्धांतों एवं सामान्य नियमों की अधिकता होनी चाहिए। स्किनर एवं हैरीमैन के अनुसार पिछड़े बालकों के अध्ययन के विषय का संबंध उनके सामाजिक वातावरण से होना चाहिए, क्योंकि शिक्षा का उद्देश्य बालक में सामाजिक वातावरण उत्पन्न करना है। अगला जो है दोस्तों, हस्तशिल्पों की शिक्षा, ट्रेनिंग ऑफ हैंडीक्राफ्ट्स। पिछड़े बालकों में तर्क और चिंतन की शक्तियों का अभाव होता है, ये सब जानते हैं, अतः उनके लिए मूर्त विषयों के रूप में हस्तशिल्पों की शिक्षा का प्रबंध किया जाना चाहिए और बालकों को निम्नलिखित शिल्पों की शिक्षा दी जानी चाहिए, जैसे कताई बुनाई, जिल्द साजी, टोकरी बनाना, बेंत, धातु, लकड़ी के और चमड़े का काम। बालिकाओं के लिए आगे लिखे शिल्प हो सकते हैं, जैसे बुनना, काटना, सिलाई करना, भोजन बनाना और गृह विज्ञान से संबंधित अन्य कार्य भी हो सकते हैं। अगली जो शिक्षा है दोस्तों, सांस्कृतिक विषयों की शिक्षा दे सकती है, कल्चरल एजुकेशन। पिछड़े बालकों के आत्म अभिव्यक्ति की शक्तियों का विकास करने के लिए उनको उनकी रुचियों और क्षमताओं के अनुसार संगीत, नृत्य, डाइंग और अभिनय की शिक्षा दी जानी चाहिए। उनमें नैतिक गुणों का विकास करने के लिए उनको वीर मनुष्यों और महान पुरुषों एवं महिलाओं की कहानियों और नाटकों के रूप में शिक्षा दी जानी चाहिए। अगला है दसवें नंबर का देखें दोस्तों, विशेष शिक्षण विधियों का प्रयोग होना चाहिए, use of special teaching methods. सामान्य बालकों की तुलना में पिछड़े बालकों में सामान्य बुद्धि कम होती है, अतः उनके लिए विशेष शिक्षण विधियों का प्रयोग किया जाना चाहिए। इनमें निम्नलिखित पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। नंबर एक, सरल और रोचक शिक्षण विधियां, शिक्षण की धीमी गति, शिक्षण का बालकों के दैनिक जीवन और मूर्त वस्तुओं से संबंध, शिक्षण के विभिन्न उपकरणों का उदार प्रयोग, कम से कम मौखिक शिक्षण और पढ़ाए गए विषय की बार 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 पुनरावृत्ति, अर्जित ज्ञान को प्रयोग करने के अवसर, योजना पद्धति के आधार पर कार्य, भौगोलिक, ऐतिहासिक, सांस्कृतिक आदि स्थानों का भ्रमण। स्टोन्स के अनुसार हम कह सकें इस बात की सावधानी रखनी चाहिए कि एक बार से अधिक ना पढ़ाया जाए। अगला है दोस्तों, मानसिक रूप से मंद बालक। क्या है दोस्तों? मानसिक रूप से मंद बालक के बारे में हम देखें। मानसिक मंदता का सामान्य अर्थ है औसत से कम मानसिक योग्यता। औसत से कम मानसिक योग्यता मतलब उसके जो समान आयु के जो बालक हैं उनसे आ, कम सीखना, उसको बोलते हैं औसत मंदता। मानसिक मंदता वाले बालकों की बुद्धि लब्धि साधारण बालकों की बुद्धि लब्धि से कम होती है, आईक्यू लेवल उनका कम होता है, इसलिए उनमें विभिन्न मानसिक शक्तियों की न्यूनता होती है। जैसे मनोवैज्ञानिक स्किनर के अनुसार हम देखें, मानसिक मंदता वाले बालकों के लिए अनेक पर्यायवाची शब्द का प्रयोग किया जाता है, जैसे मंद बुद्धि मेंटली रिटार्डेड, अल्प बुद्धि मेंटली डिफिशियंट, विकल बुद्धि मेंटली हैंडीकैप्ड, धीमी गति से सीखने वाले स्लो लर्नर्स, पिछड़े हुए पिछड़े हुए बैकवर्ड और मूढ़ जिसको डुल कहते हैं। अगला जो है दोस्तों, सन 1913 तक, 1913 तक मंदबुद्धि और पिछड़े हुए व्यक्तियों में किसी प्रकार का अंतर नहीं किया जाता था। ये बात बहुत बड़ी कह रहे हैं हम, क्योंकि सदियों से लोग अपनी अपनी संस्कृति को बहुत महान बता रहे हैं ये लोग, लेकिन इनको ये नहीं पता कि मंदबुद्धि बालक पिछड़े बालक अलग-अलग हैं। ये देखिए, ये साइंस और ये मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक लोगों की देन है जिससे कि आज हम अंतर कर पा रहे हैं, उनको शिक्षा दे पा रहे हैं। यह बहुत विशेष बात है दोस्तों। उस वर्ष इंग्लैंड ने मेंटल डिफिशियंसी एक्ट बनाकर इस अंतर को जन्म दिया। इससे संबंधित वहां और अमेरिका के मनोवैज्ञानिकों ने अध्ययन करने प्रारंभ किए और परिणामतः अमेरिका में मंदबुद्धि बालकों व पिछड़े बालकों में स्पष्ट अंतर कर दिया गया और साथ ही मानसिक मंदता की सरकारी परिभाषा इस प्रकार दी गई कि मानसिक मंदता औसत से निम्न मानसिक कार्यक्षमता का उल्लेख करती है। इसका आरंभ बालक के विकास की अवधि में पैदा होता है और वह निम्नलिखित में से एक या अधिक से अनुकूल व्यवहार की कमी द्वारा संबंधित रहती है, जैसे परिपक्वता, अधिगम और सामाजिक समायोजन। आगे हम इसमें देख सकते हैं दोस्तों, मंदबुद्धि बालक का अर्थ क्या है। मंदबुद्धि बालक का अर्थ देखें, मंदबुद्धि बालक मूढ़ डुल होता है, इसलिए उन, उसमें सोचने, समझने और विचार करने की शक्ति कम होती है। इस संबंध में कुछ विद्वानों के विचार निम्नलिखित हैं। नंबर एक, क्रो एवं क्रो के अनुसार। क्रो एवं क्रो के अनुसार हम देखें तो जिन बालकों की बुद्धि लब्धि सत्तर से कम होती है उनको मंद बुद्धि बालक कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? क्रो एवं क्रो के अनुसार जिन बालकों की बुद्धि लब्धि सत्तर से कम होती है उनको मंदबुद्धि बालक कहते हैं। स्किनर के अनुसार प्रत्येक कक्षा के छात्रों को एक वर्ष में शिक्षा का एक निश्चित कार्यक्रम पूरा करना पड़ता है। जो छात्र उसे पूरा कर लेते हैं उनको सामान्य छात्र कहा जाता है। जो छात्र उसे पूरा नहीं कर पाते हैं उनको मंदबुद्धि छात्र की संज्ञा दी जाती है। विद्यालय में यह धारणा बहुत लंबे समय से चली आ रही है और अब भी यह लागू है। आगे देखें दोस्तों, हम आधुनिक समय में मंदबुद्धि बालकों से संबंधित उपर्युक्त धारणा में अत्यधिक परिवर्तन हो गया है। इस प्रकार इस पर प्रकाश डालते हुए पोलक एवं पोलक मनोवैज्ञानिक ने लिखा है कि मंदबुद्धि बालक को अब क्षीण बुद्धि बालकों के समूह में नहीं रखा जाता, जिनके लिए कुछ भी नहीं किया जा सकता। अब हम यह स्वीकार करते हैं कि उनके व्यक्तित्व के उतने ही विभिन्न पहलू होते हैं जितने सामान्य बालकों के व्यक्तित्व के होते हैं। तो दोस्तों, आज हमने मंदबुद्धि बालकों के बारे में जानकारी हासिल की, जो कि मंदबुद्धि का अर्थ क्या है। अगले अंक में हम आपके साथ लेकर आएंगे मंदबुद्धि बालक की विशेषताएं, मंदबुद्धि बालक की शिक्षा और भी जो हो सके उनको जानकारी और भी देने का काम करेंगे। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अंत में आपके अंदर बैठे परमात्मा को प्रणाम करता हूं। मेरा प्रणाम स्वीकार करें। धन्यवाद।